अंतरजातीय दिव्यांग जोड़ी के विवाह पर तीन लाख मिलेगा प्रोत्साहन। दिव्यांग जगत एट सहरसा। दिव्यांग को मुख्यधारा में शामिल करने और अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहित करने के लिए समाज कल्याण विभाग ने अंतरजातीय दिव्यांग जोड़ी की शादी पर तीन लाख रुपए प्रोत्साहन राशि देने का निर्णय लिया है। पूर्व में दिव्यांग जोड़ी की शादी पर दो लाख प्रोत्साहन देने का प्रावधान है, परंतु अगर शादी करने वाली दिव्यांग जोड़ी अगर अंतरजातीय है तो उन्हें अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन योजना से भी एक लाख प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इससे खासकर दिव्यांग युवतियों की शादी को प्रोत्साहन मिलेगा। तलाकशुदा को नहीं मिलेगा योजना का लाभ। अगर कोई दिव्यांग महिला या पुरुष तलाक लेने के बाद शादी करता है तो उन्हें इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। महिला पुरुष में एक के दिव्यांग रहने पर एक लाख और दोनों के दिव्यांग रहने पर दो लाख प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। महिला और पुरुष दोनों के दिव्यांग रहने की स्थिति में खाते का संचालन महिला के नाम से किए जाने का प्रावधान है। प्रोत्साहन राशि से दिव्यांग जोड़ी को मिलेगा नवजीवन। दिव्यांग महिला पुरुष समाज में उपेक्षित नहीं हो, इसके लिए सरकार ने दिव्यांग विवाह प्रोत्साहन योजना के साथ अंतरजातीय विवाह योजना को भी जोड़ने का प्रयास किया है, ताकि इन लोगों को अपनी जीविका चलाने में कोई परेशानी नहीं हो। खासकर दिव्यांग युवतियों के विवाह में होने वाली समस्या से भी इस योजना से बहुत हद तक निजात मिलने की संभावना है। इन दिव्यांग जोड़ी को मुफ्त इलाज और दिव्यांगों के लिए चलाई जा रही अन्य योजनाओं से लाभान्वित करने के लिए यूनिक कार्ड की भी सुविधा प्रदान की जाएगी। क्या कहते हैं सामाजिक सुरक्षा विभाग के सहायक निर्देशक? सामाजिक सुरक्षा विभाग के सहायक निर्देशक सत्यकाम ने कहा कि दिव्यांग अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार ने दोनों योजनाओं से दिव्यांगजनों को लाभान्वित करने की रणनीति बनाया है। इससे आने वाले दिव्यांगों में दिव्यांग व अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन मिलने की संभावना है।